Ganesh Chaturthi की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज मैं आप सबको पहले तो एक अपने जीवन की एक छोटी सी कहानी सुनाऊँगी और फिर मैंने कुछ देर पहले ही एक कविता रची है, वो भी सुनाऊँगी। तो जो पहली मेरी जीवन की कहानी है उससे शुरू करती हूँ। हमारे वहाँ बहुत सारे Ganesh Chaturthi के अवसर पे पंडाल लगते हैं। तो उन पंडालों में सजी हुई मूर्तियाँ देखने में मुझे बहुत मज़ा आता था। तो अब यहाँ तो वैसी लगती है नहीं, तो मैं पापा को बोलती थी जाके सारे पंडाल मुझको घुमा के लाओ। तो पापा वीडियो कॉल पे घुमाते थे मुझे, पर इस साल तो वो भी पॉसिबल नहीं है। तो कई जगह जहाँ पंडाल लगते थे वहाँ लोगों ने क्या किया इस बार, वहाँ लोगों ने उन्हें कोविड के सेंटर में कन्वर्ट कर दिया है। ब्लड कैंप लगा दिए हैं, प्लाज्मा कैंप लगा दिए हैं, प्लाज्मा डोनेशन कैंप। तो ये थी छोटी सी कहानी। अब मैं आपको अपनी Poem सुनाती हूँ जो मैंने थोड़ी देर पहले रची है। वो कुछ इस प्रकार है। ना लाल बागचा राजा है, ना गली के कोने में पंडाल है, सूनी सूनी गलियाँ इस बार हैं। दसों दिशाओं में सायरन की आवाज़ है, ना ढोल ना नगारे की आवाज़ है। दूर कहीं एक माँ ने खोया अपना लाल है, आया दुख हरने गौरी का लाल है। घर में Bappa के लिए लड्डू बनाए हैं, चिड़ियों से भेजा ये संदेश है, चारों तरफ है शांति, वीकेंड लॉकडाउन का माहौल है। आया जन्मदिन Vighnaharta का दोबारा है, कभी सज धज कर जाते इनके पंडाल थे। चंद्रमा और Ganesh की कहानी वो निराली है, चाँद ना देखना कहती माँ हर साल है। इनकी सवारी भी मज़ेदार है, मूषक महाराज को कोई कैसे भूल जाए। हर वस्तु को काट छांट कर हल निकालते हैं, फुर्तीले हैं, जागरूक रहने का संदेश देते हैं। करते मदद हर सा हर समय Ganapati की है, करते मदद हर समय Ganapati की हैं, जो साथ ना छोड़े वैसी यारी इन दोनों की है। जिसका हाथ थाम ले ये दोनों यार, समझो उसकी नैया हो जाए पार, समझो उसकी नैया हो जाए पार। धन्यवाद। इसी के साथ ये व्लॉग यहाँ समाप्त होता है। फिर मिलेंगे अगले व्लॉग में। इस व्लॉग को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।